राजधानी रायपुर में 24 घंटे के भीतर, टाइम देखिए 24 घंटे के भीतर तीसरी हत्या की वारदात सामने आई है। रायपुर के भाटा गाँव इलाके के विनायक सोसाइटी में युवक की हत्या से इलाके में सनसनी फैल गई। पुलिस के मुताबिक शराब पीने के दौरान दो लोगों के बीच गाली गलौज हुआ, विवाद बढ़ा, जिसके बाद आरोपी ने दूसरे युवक के घर में घुसकर पहले उसके साथ मारपीट की, फिर घर से बाहर लाकर पास में पड़े फावड़े से युवक की हत्या कर दी। बताया जा रहा है कि आरोपी नोहर दास मानिकपुरी और मृतक संतोष कुमार सोसाइटी में ही एक निर्माणाधीन मकान में मजदूरी करते थे और देर शाम दोनों शराब पीने बैठे थे, तभी उनके बीच विवाद हुआ और मामले की सूचना सुरक्षा गार्ड्स को पुलिस ने दी है। इसके बाद पुलिस के लोग पहुँचे, वारदात को अंजाम देने वाले नोहर दास मानिकपुरी को हिरासत में लेकर अब थाने वो पहुँचे। लेकिन आपको यह बता दें कि 24 घंटे के भीतर रायपुर शहर में, राजधानी रायपुर में यह तीसरा मर्डर है। कल रात को ही डबल मर्डर हुआ था, आज एक और मर्डर हो गया। और हमने सवाल उठाए थे कि लगातार पुलिस कर क्या रही है, गश्ती का दावा पुलिस कर रही है रायपुर में, लेकिन पुलिस क्या कर रही है ये तो इन वारदातों से समझ में आता है। दावा तो कर रही है पुलिस, हर बार दावा करती है कि वो गश्ती कर रही है, वो हर इलाके में चप्पे चप्पे पर तैनात है, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन कर लिए वो कोशिश कर रही है, लेकिन क्या कोशिशें हैं? एक तरफ डबल मर्डर हो जाता है, दूसरी तरफ फिर एक मर्डर हो जाता है। इलाके के लोग कितने सुरक्षित महसूस करेंगे अगर राजधानी रायपुर में ये स्थिति है, तो फिर सोचिए सुदूर इलाकों में हालात क्या होंगे।
पुरानी बस्ती थाना क्षेत्र में एक विनायका सिटी है, जहाँ पे एक कंस्ट्रक्शन साइट में दो वर्कर जो थे वो काम करते थे। उनके बीच में आज रात को किसी बात को लेकर विवाद हुआ है, जिस पर से एक व्यक्ति ने, नोहर दास ने संतोष मानिकपुरी की हत्या कर दी है। फिलहाल आरोपी गिरफ्तार कर लिया गया है और आगे कार्रवाई की जा रही है।
आगे की कार्रवाई की जा रही है। अब पुलिस वाले कह रहे हैं कि आगे की कार्रवाई की जा रही है, लेकिन ये वारदात रुकती क्यों नहीं है, ये बड़ा सवाल है। इलाके के लोग कितने सुरक्षित महसूस करेंगे ये भी बड़ा सवाल है। अब सोचिए 24 घंटे के भीतर अगर तीन मर्डर की वारदात को अंजाम दे दिया जाए किसी राजधानी के भीतर, तो सुरक्षा व्यवस्था कैसी है इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए हमारे सहयोगी तहसीन जैदी हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। तहसीन, 24 घंटे का वक्त भी नहीं बीता है, 24 घंटे और तीन मर्डर राजधानी के भीतर। लॉ एंड ऑर्डर पर गंभीर सवाल उठ रहे हैं। सवाल यह भी उठ रहा है कि क्या अपराधियों को, बदमाशों को पुलिस का कोई खौफ नहीं रह गया रायपुर में स्पेशली?
अविनाश अविनाश देखिए, अगर सिर्फ प्रदेश की राजधानी रायपुर की अगर बात करें तो एक महीने में 12 मर्डर हो चुके हैं, 12 से ज़्यादा मर्डर हो चुके हैं। ये बात का दावा हम नहीं कर रहे, ये विपक्ष कर रहा है। उससे आप साफ अंदाज़ा लगाइए कि जब राजधानी में यह हालत है तो बाकी जो सुदूर इलाके हैं वहाँ पे किस तरीके का लॉ एंड ऑर्डर होगा। आ, कल रात भी 24 घंटे के अंदर एक आ, हत्या की एक बड़ी वारदात राजधानी रायपुर में सामने आई है और जो विनायका सिटी जहां मैं अभी समय खड़ा हूं वो यही एक साइट है जहां पे ये इस झोपड़ी में ये जो मृतक है संतोष कुमार वो रहते थे और उसके साथ में उनका जो नोहरदास मानिकपुरी है वो यहाँ रहते थे आपस में और इसी जगह बैठ के यहाँ पे ये शराब पिए हैं दोनों। और बैठने उसके बाद यहाँ जब शराब पीने के दौरान जो है काफ़ी गाली गलौज हुई है और गाली गलौज होने के बाद उसके बाद वो सोने इसी अपनी जो एक कमरा है यहाँ चला गया। उसके बाद वो उसको इतना बुरा लगा कि वो यहाँ से आया है, उसको वहाँ पे अंदर गला दबाया है, गला दबाने के बाद ही बाहर खींच के लाया है और लाने के बाद जो फावड़ा पड़ा था उससे उसकी गले पे और चेहरे पे कई वार किए जिससे कि उसकी मौके पे मौत हो गई। यहाँ पे जो एक महिला थी प्रत्यक्षदर्शी जो यहीं रहती है, वो उसने बीच बचाव कराने की कोशिश भी करी, लेकिन उसके बाद वो काफ़ी दूर जो एक विनायका सिटी का जो गार्ड है उसको बताने गई। जब तक वो गार्ड और यहाँ आए हैं तब तक यहाँ पे उस, उसकी वो मौत के घाट उतारा जा चुका था। जिस तरीके से जो घटनास्थल देख रहे हैं कि साइकिल गिरी हुई है, पूरा अंदर का जो सामान है वो काफ़ी उलट पुलट है और इससे ये साफ जाहिर है कि यहाँ पे इसमें दोनों के बीच में संघर्ष हुआ है। और अभी फ़िलहाल जिस तरीके से बात करें, नोहरदास मानिकपुरी जो है कोरबा का रहने वाला है आरोपी, और संतोष कुमार जो है पाटन जिला दुर्ग भिलाई का रहने वाला है और इसी ये कंस्ट्रक्शन साइट है, यहाँ पे आ, काम कर रहे थे, लेबर का काम यहाँ पे करते हैं। और लेकिन जिस तरीके से ये खुलेआम ये हत्या हुई है, इससे पहले अगर बात करें 24 घंटे के अंदर ही विधानसभा इलाके में जो दो डबल मर्डर हुआ है और उसमें जिस तरीके की लापरवाही बरती गई है पुलिस के द्वारा, निश्चित तौर पे वो नाकाबिले बर्दाश्त है, लेकिन अभी तक उसमें कोई कार्रवाई नहीं की गई। आक्रोशित जो लोग थे, कल उन्होंने सड़क चक्का जाम भी किया था कि शराब भट्टी जो है वो हटाई जाए।
जी
इन दोनों घटनाओं की अगर बात करें 24 घंटे की, तो यहाँ पे जिस तरीके से इसमें नशा जो है, ये दोनों हत्या जो है नशे में, नशे के लिए यहाँ पे की गई है और इस ये एक बड़ा चिंतनीय विषय है प्रदेश के लिए, सिर्फ राजधानी रायपुर के लिए नहीं, जिस तरीके से
तहसीन, मैं आपसे ये भी समझना चाहूंगा, क्योंकि जिस तरह का मामला पिछली बार भी सामने आया था, चाकूबाजी जब लगातार शहर में बढ़ रही थी, तब आपने और हमने और IBC24 ने एक मुहिम चलाई थी। इसके बाद सरकार ने बैठक भी की थी, इसका अपडेट भी हमने आपके जरिए लिया था। क्या जिस तरह से आप बता रहे हैं कि पिछले एक महीने में राजधानी के भीतर 12 मर्डर हो चुके हैं, क्या पुलिस की टीम, पुलिस के उच्च अधिकारी कोई रणनीति बना रहे हैं इस तरह की वारदात को रोकने के लिए, या कोई आइडेंटिफाई किया जा रहा है बदमाशों को, उनके गुर्गों को, उनकी टीम को कि रोका जाए?
देखिए
क्योंकि उस बार तो हमने जब मुहिम चलाई थी तब एक्शन हुआ था, बैठक ली गई थी, तो क्या हर बार एक्शन लेने के लिए IBC24 को कोई मुहिम चलानी पड़ेगी क्या?
देखिए देखिए अविनाश जी, जिस तरीके से अगर बात करें जो पुलिस के दावे हैं उसमें और जो धरातल पे सच्चाई है वो उसमें दोनों एक दूसरे से अलहदा हैं।
हम्म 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 बड़ा डिफरेंस है।
अलहदा इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि मीटिंगें होती हैं, सात सात घंटे की मीटिंगें होती हैं, लेकिन जिस तरीके से जो धरातल पे जो पुलिसिंग होनी चाहिए, मैं फिर कहता हूं इस बात को, पुलिस में कभी भी कोई भी कमी नहीं रही, लेकिन पुलिसिंग में हमेशा कमी रही है।
हम्म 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 हम्म
पुलिसिंग किस तरीके की होनी चाहिए, पुलिस का खौफ होना चाहिए गुंडे बदमाशों में, लेकिन जिस तरीके से कल विधानसभा इलाके में जो हत्याएं हुई हैं, अगर वो उसमें अगर पुलिस थोड़ी मुस्तैद होती, निश्चित तौर पे एक हत्या जो है उसमें हुई है उसको रोका जा सकता था।
हम्म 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 बिल्कुल, किसी की नीयत पर सवाल नहीं है, लेकिन पुलिसिंग पर सवाल है, जिस पर जिम्मेदारी है प्रदेश में और राजधानी में लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की।
जब उस
अगर वो जिम्मेदारी नहीं निभाएंगे, अगर बदमाशों में उनका खौफ नहीं होगा, तो फिर इस तरह की वारदात तो आम होनी ही। आप नजर बना के रखिएगा तहसीन, आपसे अपडेट हम और भी आगे लगातार लेते रहेंगे।